गुड मूरिंग दोस्तों स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में जी आँ दोस्तों यहां पर आपको देखने के उमलेंगी आज दिन बर की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचारों के रोप में दोस्तों ओमिक्रोन का खत्रा लगातार बढ़ता जा रहा है पहली बाड़ी खबर दिल्ली में छे महीने में सबसे जादा मिले कोरोना के केस अब हर पोजिटिव केस की जीमनोम सिक्वेंसी से होगी जाच केजरीवाल ने केंदर सरकार से बुस्टर डोस की मांगी है मनजूरी जी आँ दोस्तों राश्टराजदानी दिल्ली में कोरोना प्रिवाल ने कहा कि दिल्ली में 99 प्रतिशत लोगों को पहली डोस दे दी गई है 70 प्रतिशत लोगों को दोनों डोस लग चुकी है जो लोग दोनों डोस लगवा चुके हैं उन्हें बुस्टर डोस की जरुरत है और मिक्रोन से लड़ाई के लिए दिल्ली सरकार तेयार है केंदर सरकार से अपील है कि बुस्टर डोज की मनजूरी दी जाए दोस्तो दिल्ली में रईवार को 107 करोना केस दर्ज किये गए थे यहाँ 6 महीने में पहली बार एक दिन में इतने ज़ादा केस लिस्टिड हुए है इससे पहले दिल्ली में 25 जून को 115 केस दर्ज किये गए थे जो एक दिन में सबसे ज़ादा थे ऐसे में दोस्तो माना जा रहा है कि ओमिक्रोन वरियंट की वजह से अब कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और सरकार सचियत हो गई है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार भारत बायोटेक ने तीसरे डोज के किलिनिकल ट्राइल के लिए दिया आववेधन जिया दोस्तो केंद्रिय स्वास्ते मंत्रा लेके आंकलों के अनुसार बीते 24 घंटों में सबसे कम है वहीं इसका नया वरियंट ओमिक्रों भी अब डराने लगा है देश में अब तक ओमिक्रों के 161 मामले सामने आ गए हैं कोरोना वाइरस पर लगाम लगाने के लिए बूस्टर डोज की चर्चा लगातार हो रही है इस सब के भीश भारत बायोटेक ने देश में अपनी वैक्सीन की तीसरी खुराक के लिए तीसरे चरण के किलनिकल ट्राइल के लिए आवेदन जमा कर दिये हैं दोस्तों सुत्रों की माने तो भारत बायोटेक ने अपने इंट्रानेजल गॉविड वैक्सीन की तीसरी खुराइक के लिए 15 दिसम्बर को आवे दिन जमा किया था ये है कौवैक्सीन के इंट्रानेजल टिके का किलनिकल ट्राइल है लेकिन इस बार ये बूस्टर या तीसरी खुराक के उद्धिशों के लिए है इंट्रानेजल वैक्सीन एक अलग ट्राइल पहले ही अपने अंतीम चरण में कर चुका है इंट्रनेजल टीकों में संच्रन को रोखने की शमता होती है वैसे दोस्तों क्या आपने कोरोना के दोनों टीके लगवा लिये हैं या नहीं अगर नहीं लगवाए हैं तो जल्दी से लगवा लीजिए क्योंकि दोस्तो ऐसा देखा जा रहा है कि जिन लोगों ने दोनों टीके लगवा लिया है उनके संक्रमन की दर काफी कम है हालांकि दोनों टीके लगवाने वाले लोग भी संक्रमित हो रहे हैं लेकिन उनमें गंभीर परिणाम नजर नहीं आ रहे हैं तो ऐसे में दोस्तों गर आप चाहते हैं कि आप और आप क्या परिवार सुखी हमेशा रहे तो कोरोना की दोनों वैक्सिनों के डोस जरूर लगवाएं इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर पंजाब में बे अदबी के बाद लिंचिंग है जारी किसी भी पार्टी के नेता में यह कहने की हिम्मत नहीं कि पीट पीट कर मार डालने का हक किसी को नहीं दोस्तो बैयद भी करने वालों को सब के सामने फांसी पर लटका देना चाहिए यह है एक कौम को दबाने और खत्म करने की साज़श है हमारी जड़ों को दीमक लगाने की शाजिस है पंजाब में आपसी भाईचारे और पंजाबियत को तोड़ने की कोशिश की जा रही है यह बयान है कांग्रेस नेता नवजोत सिंग सिद्धु का आप भले ही इस बयान को बढ़कर चोक रहे होंगे और इसे तालिबानी सोच करार दे रहे होंगे लेकिन दोस्तो पंजाब के जादातर लोग और राजनितिक दल इनी भावनाओं के साथ खड़े दिखाई दे रहे है 18 और 19 दिसंबर को दो दिन में पंजाब में दो लोगों की पीट-पीट कर हत्याग कर दी गई आरोप है कि इनोंने सिखो के पवित्र ग्रहंत गुरू ग्रहंत साइब की बेदभी की घटनाओं को जादातर राजनितिक दल साजिश बता रहे हैं और इन घटनाओं की निंद दालना गलत है विसे दोस्तों आपको क्या लगता है अगर किसी ने अपराद किया है तो उसको सजा मिलनी चाहिए लेकिन भीड के हवाले कर देना और फिर भीड का उसे पीट-पीट कर मार डालना कहां तक सही है कमेंट बोक्स में अपनी राइज जरूर दीजिए क्या ये तालिबानी सोच नहीं है कमेंट में अपने विसार जरूर प्रकट करें इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर नवजोट सिंग सिद्दू के बिगड़े बोल कैप्टन अमरिंदर सिंग पर साधा निशाना कहा वह घर बेटे चाट रहे हैं पीम मोधी का तलवा जिया एक बार फिर कैप्टन अमरिंदर सिंग पर निशाना साधा है नवजोट सिंग सिद्दू ने कैप्टन पर तीखा हमला करते हुए कहा कि कैप्टन अमरिंदर सिंग अभी घर बेटे हैं और प्रदान मंत्री निरेंदर मोधी के तलवे चाट रहे हैं सिद्दू का यह बयान कैप्टन की पार्टी और भाजपा के गडबंदन की घोशना के एक दिन बाद आया है दोस्तो नोजोट सिंग सिद्दू ने कपूर्थला में एक जन्सवा को समवधित करते हुए भाजपा और कैप्टन अमरिंदर सिंग पर जमकर हमला बोला उन्होंने अमरिंदर सिंग को घमंडी राजा कहा कैप्टन के पुराने बयान को दोराते हुए सिद्दू ने कहा कि कैप्टन ने कहा था कि सिद्दू के लिए दरवाजे बंद हो चुके हैं लेकिन आज वे घर पर बेटे हैं और प्रदान मंतरी मोधी के तलवे चाट रहे है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर जमू कश्मीर में 6 और कश्मीर में एक विदानसवा सीट बढ़ाने का है प्रास्ताव जानिये क्या है परी सीमन आयोग का प्लान दोस्तो बिलकुल आपने सही सुना जमू कश्मीर में परीसीमन को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है परीसीमन आयोग ने जमू में 6 और कश्मीर में एक सीट बढ़ाने की सिफारिश की है अगर ऐसा हो जाता है तो जम्मू कश्मीर में विदानसवा की 90 सीट हो जाएंगी जम्मू कश्मीर में विदानसवा सीटों के लिए गठित परी सीमन आयोग ने अपनी शिफारिसें सरकार को भेज दी है दोस्तो बताया जाराए कि आयोग ने जम्मू में 6 और कश्मीर में एक विदानसभा सीट बढ़ाने की शिफारिस्की है इसके साथी 9 सीठे अनुसूचित जन जाती और 6 अनुसूचित जाती 9 के लिए रखने का प्रस्ताओ दिया है इसके बाद दूस्तो अगली बड़ी खबर बड़ा खुला सा ओमिक्रोन को रोखने में तमाम वैक्सीन है फैल केवल दो हैं कारगर जिया दोस्तो कोरोना वाइरस के खिलाफ को वैक्सीनेशन भारत में अभी पूरा भी नहीं हो पाया और कोरोना वाइरस के नए वारियंट के रूप में नई मुसिबत देश के सामने और पूरी दुनिया के सामने खड़ी हो गई है ओमिक्रोन पर हो रही सुरुवाती रिसेच में पता चला है कि कोविशिल समयत तमाम वैक्सीन कोरोना के नए वारियंट के खिलाफ कारगर नहीं है तमाम वैक्सीन को ओमिक्रोन को रोखने में सफल नहीं है दे न्यूयर्क टाइम्स में चपी एक रिपोर्ट के नुसार वैक्सीन ओमिक्रोन से संक्रमित होने पर ज़ादा बीमार होने से तो बचा रही है लेकिन इस के संक्रमित को रोखने ही पा रही है रिसर्च में केवल फाइजर और मोडरना वैक्सीन के बारे में अच्छी खबर मिली है फाइजर और मोडरना वैक्सीन को बूस्टर शोट से लगाने के बाद ओमिक्रोन को रोखने में शुरुआती तोर पर सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है दोस्तों शुरुवाती जाच में पता चला है कि एस्टरस्जैनिका, जोंसन एंड जोंसन समेत चीन और रूस में निर्मित वैक्सीन भी ओमिक्रोन को रोकने में शक्षम नहीं है मुसीबत यह है कि अभी दुनिया भर में बड़ी संख्या में अभी लोगों को वैक्सिन नहीं लगी है ऐसे में श्रंकमन के मामले तेजी से बढ़ना कमजोर इम्मुनिटीव वालों के लिए बड़ा खत्रा है टीका करन पूरा न होने की वजह से और नए वरियंट पेदा होने का खत्रा भी है इसके बाद दोस्तु अगली बड़ी खबर श्रिलंकाई क्रिकेटर्स को बोड़ का आया फर्मान योयो टेस्ट में आट मिनिट में दो किलोमेटर दोल लगानी होगी ऐसा नहीं कर पाए तो सेलरी कटेगी जी यहां दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना भारत के बाद अब श्रिलंका में भी योयो टेस्ट होगा श्रिलंका बोड़ अपने खिलाडियों के फिटनेस को लेकर बहुत ज़्यादा सक्त होता दिखाई दे रहा है नई गाइडलाइन के अनुसार अगर कोई खिलाडी योयो टेस्ट के दोरान 2 किलमेटर दोलने के लिए 8.55 मिनट से अधिक समय लेता है तो उसका टीम में चैन नहीं होगा वहीं अगर खिलाडी 8.35 से 8.55 मिनट के बीश 2 किलमेटर की दोर पूरी करता है तो उसकी सेलरी कटेगी हालांगी इन खिलाडियों का टीम में चैन हो सकता है श्रिलंका क्रिकेट बोर्ड ने योयो टेस्ट का भी यही पेमाना बनाया है योयो टेस्ट में श्रिलंका की खिलाडियों को 2 किलमेटर की रेस में भाग लेना होगा पहला fitness test 7 जनवरी को होगा जिसमें सबी खिलाडियों को हिस्सा लेना होगा इसके अलावा महिने में कभी भी खिलाडियों की testing हो सकती है इससे पहले यहनियम भारत में अपनाया जा चुका है जिसमें कई सीनियर खिलाडी इसके शिकार भी बने थे और इसकी काफी आलोचनाएं भी हुई थी हालांकि भारतिये कप्तान विराट कौली को योयो टेस्ट बेहत पसंद है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार निदन गडगरी ने कहा मेरा वचन फत्तर की है लखीर पांस सालों में अमेरिका जैसी होंगी उत्तर प्रदेश की सडकें जिना दोस्तो केंद्रिय सडक परिवाहन एवं राजमार्ग मंतरी यूनियन मिनिस्टर ओफ रोल ट्रांस्पोर्ट एंड हाइवेज निदन गडगरी ने सौमवार को लोगों से आने वाले विदानसभा चुनाओं में भाजपा की दोबारा सरकार बनाने का आववान करते ह हुए कहा कि पांस साल के अंदर उत्रप्रदेश की सडकें अमेरिका जैसी हो जाएंगी जोनपूर जिले के मशली सहर इस्तित फोसदार इंटरकोलेज में मुख्यमंत्री योगी अधितनात के साथ करीब पंद्रा सो करोड रुपे के प्रोजेक्ट का लोकारपन और सिल्ला अन्याश उन्होंने किया आयुजित जनसभा को संबोधित करते हुए कड़गरी ने राज्टरवाद शुशाशन और विकास को अपनी प्रात्मिक्ता बताते हुए कहा कि मेरा वचन फत्तर की लखीर है आने वाले पांस सालों के अंदर उत्तर प्रदेश की सडकें पाकिस्तानी बोट में मिली 77 किलो हैरोईन 400 करोल की है कीमत 6 तसकर कर लिये गए गिरफतार जहां दोस्तों गुजरात के डीजीपी आशिश भाटिया के मुताबित गुजरात एटीएस और कोस्ट गार्ड ने मिलकर एक बड़े ओपरेशन को अन्जाम दिया साइक्तु टीम इनको बैशने की प्लाइन कर रहे थे आशिश भाटिया के मुताबित एटीएस को सूचना मिली कि ये माल गुजरात साइड में किसी को डिलिवर किया जाना था इस सूचना के आदार पर हमारी टीम ने कोस्ट गार्ड के साथ संपर गिया और संयुक्त ओप्रेशन में इन ल 2000 किलो हैरोइन अडानी के पोर्ट पर जब्त की गई थी इस बारे में आपके क्या विचार हैं कमेंड में जरूर बताएं चलिए जान लेते हैं अगली बड़ी खबर अब फ्री में कर सकते हैं आप हवाई यात्रा ये एरलाइन दे रही है मुफ्त सीट और भूजन भी कर दिया है इसी करम में गौफस्ट ने ग्राहकों को आकरशित करने के लिए मुफ्त यात्रा और खाने का ओफर दे दिया है जिया दोस्तो प्राइविट एरलाइन गौफस्ट ने बैंगलूरू से चुनिंदा उडानों पर मुफ्त सीटें और भोजन का ओफर दिया है अग के बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर विराट कोली के एटिट्यूट पर फिदा है दादा जिया दोस्तो सोरव गांगली ने कहा मैदान पर विराट का एटिट्यूट अच्छा पर जगड़ा बहुत करता है जिया दोस्तो आपने बिलकुल सही सुना भारते क्रिकेट में क सोरव गांगली गुरुगराम में एक कारेकरम में पहुंचे थे जहां उनसे पूचा गया कि उन्हें किस खलाडी का एटिट्यूट पसंद है सोरव गांगली से यह भी पूचा गया कि आप जिंदगी के स्ट्रेस को कैसे एंडल करते हैं इस पर गांगली ने हलका फुलका वयान दिया उन्होंने कहा जिंदगी में कोई तनाव नहीं है तनाव तो सिर्फ बीबी और गल्फ्रेंड देती है क्या ख्याले दोस्तों आपका इस बारे में वैसे विराट कोली के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि उन्हें विराट कोली का एटिट्यूट पसंद है लेकिन वह जगडा बहुत करता है। इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर। के निजामपुर गुरुद्वारे में बेहद्वी की कोशिश में मारे गई युवक के बारे में बिहार की राजदानी पटना की एक महिला ने दावा किया की मृत तक उसका भाई है। आई भी ने पंजाब में फिर से बेहद्वी की घटनाओं को लेकर अलड जारी किया है। खुफिया एजेंसियों के अलड के बाद के इंद्रिय अग्रह मंत्राले ने भी पंजाब सरकार को राजे के सभी धार्मिक इस्तलों की मुस्तेदी से निगरानी करने के आदेश दे दिये हैं। पंजाब में माहुल खराब करने की फिरात में हैं इसलिए सभी धार्मिक इस्तलों पर CCTV केमरों की विवस्ता तेजी से की जाए। खुफिया एजेंसियों से मिले इनपुट के मताबित पंजाब के डेरे और गुरुद्वारे देश विरोधी ताक्तों के निशाने पर हैं। इसलिए खास कर इन इस्तलों पर सुरक्षा बड़ाई जाने की है जरूरत। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर। के कारण बहुत तेजी के साथ आप मान गिर रहा है। मौसम विभाग के सीनियर साइंटिस्ट डाक्टर आर्के जगमानी ने बताये कि सीतलहर 22 दिसंबर को रुक जाएगी लेकिन रात से इसका असर दिखना शुरू नहीं होगा। इससे पहले मौसम विभाग ने दिल्ली में शीतलहर की चतावनी के साथ साथ रईवार और सोमवार के लिए यलो अलट जारी किया था। वहीं बच्चों बुजर्गों को सुभाज से अमकी शेर से बचने की भी सलाहा दी गई थी। एक जनवरी से बदल जाएगा बड़ा नियम 10,000 से जादा जमा करने पर लगेगा इतना चार्ज। जियां दोस्तो साल का आकरी महीना चल रहा है कुछ दिनों बाद नया साल 2002 शुरू हो जाएगा इसी के साथ बड़े नियम भी बदल जाएगे इसी करम में दोस्तो इंडिया पोस्ट पैमेंट बैंक के ग्रहकों को भी जटका लगने वाला है। इस बैंक के अकाउंट होलडर्स को एक लिमिट से केश निकालने और डिपोजिट करने पर चार्ज देना होगा। इस बैंक पर बैसिक सेविंग अकाउंट पर पैसे जमा करने पर कोई चार्ज नहीं लगेगा। और करण्ट अकाउंट में हर मेने 10,000 रुपेज जमा करने पर कोई चार्ज नहीं लगेगा लेकिन इससे ज्यादा करने पर जरूर चार्ज लगेगा इसके बाद दोस्तू अगली बड़ी खबर स्टोक मार्केट में दिन बर मचा कोहराम सैंसेक्स 55,822 और निफ्टी 16,614 अंक पर हुआ बंद जियां दोस्तो कारोबारी सबताहा के पहले दिन सववार को स्टोक मार्केट पर ओमिक्रोन का काला साया चाया रहा बाजार में बड़ी ग्रावट देखने को मिली नेशनल स्टोक एक्सचेंज पर सूची बद 50 प्रमुख शेरों का सूचकांग निफ्टी 371 अंक गिरकर 16,614 के स्तर पर बंद हुआ बुंबई शेर बाजार समवेदी सूचकांग B.A.C. सैंसेक्स 1189.73 अंक गिरकर 15,822 पर बंद हुआ दो पर बाद बाजार में मामुली करेक्शन देखने को मिला स्टोक मार्केट में निवेशक पर ओमिक्रोन की दहशत साफ देखने को मिली दो पर होते होते निफ्टी में एक बजे सबसे निचले स्तर 16,425 पर गोते लगाने लगा हालांकि एक बजे के बाद थोड़ा करेक्शन देखने को मिला ठकी चाल से बाजार ने कुछ उपर कार रुख किया और निफ्टी 16,614 के स्तर पर बंद हुआ इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर आप लोगों के बुरे दिन बहुत जल्दा आने वाले हैं जैना दोस्तो राजे सबा में समासवादी पार्टी के इस सांसद जङाब बच्चन सत्ता रोड बीजे पी पर जमकर बरसी उन्होंने कहा कि आप लोगों के बुरे दिन बहुत जल्दा आने वाले हैं खासी नाराज दिख रही जया बच्चन ने कहा कि मुझ पर नीजी हमला किया गया मैं आपको श्राब देती हूँ कि आप लोगों के बुरे दिन आएंगे आप गला ही घोट दीजिए हम लोगों का आप लोग चलाईए क्या कह रहे हैं आप लोग जया बच्चन ने विपक्षिदलों के नेताओं से कहा कि आप बिन किसके आगे बजा रहे हैं इस वजह से हंगामा और तेज हो गया लिहाजा पीठासीन अद्यक्ष भुवेश्वर कलिना ने सदन की कारेवाही पांच बज़े तक के लिए इस्तगित कर दी दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर भारत की तागत से बोखलाया ड्रेगन ने की सेना के कम्प्यूटर हैक करने की कोशिष इंटेलिजेंस ब्यूरो का बड़ा खुलासा जिया दोस्तों आइबी की साइबर थ्रेड इंटेलिजेंस के रिपोर्ट से खुलासा हुआ है कि चीन पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया के साइबर हैकर्स भारत के नुकलियर और डिफेंस प्रोड़क्शन से जुड़े कम्प्यूटर हैक करने की फिराक में है इस साल एक अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर के बीच देश के महत्योपूर्ण इंस्टोलेशन से जुड़े हुए कम्प्यूटर को हेक करने की साजिश का कुलासा खुफिया विभाग ने के इंदर सरकार और राज्यों को भीज़ी अपनी रिपोर्ट में किया इस साल एक रिपोर्ट के मुताबित 13 कम्प्यूटर के साथ कुल 56 वेब एप्लिकेशन की जानकारी भारते एजिंसियों को पता चली है जिनके जरिये साइबर हैकिंग की कोशिश की गई साइबर थ्रेट इंटेलिजन्स रिपोर्ट के सुत्रों के मुताबित राज्य की स्टेट पुलिस, को अपरेटिव बैंक बैला, पेरा मिलिटरी फोर्सेज, सिविल एविएशन और गारूर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को भी साइबर हैकरों ने टार्गेट किया सुत्रों की मुताबित सबसे जादा महाराष्ट में साइबर थ्रेट का खत्रा पाया गया है, जिसके 9 एप्लिकेशन्स, वेब एप्लिकेशन्स और 2 महत्यपूर्ण इंस्टोलेशन्स के कम्पिटरों को साइबर अटेकर ने अपने टार्गेट पर लिया था, इसके बाद केरल में 5 जिनमें वेब एप्लिकेशन्स के जरिये हेकिंग की बड़ी कोशिश की गई, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए भारत को रूस से S-400 Air Defense Missile System मिलना शुरू हो गया है, जिसके बाद जल्दी भारती सीमाएं और भी सुरक्षित हो जाएंगी, रूस से भारत को मिलन वाली S-400 Air Defense Missile System से चीन परेशान है और लगातार भारत की रक्षा तेयारियों की जानकारी हांसिल करने के लिए जुटा हुआ है, तो दोस्तों यहतियास की तमाम बड़ी ख़बरें, इसके बाद मैं अब जान लेते हैं क्या है, आज का माइंड गूज कूशन, जियां दोस पुकारा करते थे भारत को जिस नाम से, तो उस नाम को जल्दी से कमेंड उक्स में लिख दीजिए, अगर दोस्तों आपका जवाब होता एक दम सही, और आप चुन लिए जाते हैं लग्की विजता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेंजिंग सर्प्राइस गिफ हमारे यूटिब चैनल की और से, तो दोस्तों जल्दी से अपना उतर कमेंड उक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन भी दबा लीजिए, धन्यवाद, वंदे मातरम, जै हिन, जै भारत